Hello everyone, I am Pratik Bharadia from class 9th A. Today I am explaining the chapter Samas. So let's begin.
आज हम समास पढ़ेंगे।
समास क्या होता है?
दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से नए शब्द बनाने की क्रिया को समास कहते हैं।
अच्छा तो समास के लिए कम से कम दो पद होने चाहिए।
हाँ, समास के लिए कम से कम दो पद होने चाहिए।
हाँ, हमारे अध्यापक ने हमें बताया था।
हाँ, तुम्हें पता है कि समास के कितने प्रकार होते हैं?
अच्छा, समास के कितने प्रकार होते हैं?
समास के छह प्रकार होते हैं।
अच्छा, समास के छह प्रकार के क्या नाम होते हैं?
समास के छह प्रकार के नाम होते हैं तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, दीर्घ समास, बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास, अव्ययीभाव समास।
अच्छा, इनके भी प्रकार होते हैं क्या?
हाँ, इनके भी प्रकार होते हैं।
इन सभी की परिभाषा बताओ।
तत्पुरुष समास में उत्तर पद प्रधान होता है तथा पूर्व पद गौण होता है।
इसके उदाहरण क्या होते हैं?
जैसे राजा की माता, राजमाता।
अच्छा, मुझे कर्मधारय समास की परिभाषा बताओ।
कर्मधारय समास में पहला पद विशेषण तथा दूसरा पद विशेष्य होता है अथवा एक पद उपमान और दूसरा पद उपमेय होता है।
द्विगु समास की परिभाषा बताओ।
जहाँ समस्त पद पूर्व पद में संख्यावाचक विशेषण होता है वहाँ दीर्घ समास होता है।
इसके उदाहरण क्या होते हैं?
जैसे चौमासा, चार मासों का समाहार।
बहुव्रीहि समास क्या होता है?
जहाँ पहला पद मिलकर दूसरा पद की ओर तीसरे पद की ओर इशारा करता है उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं।
इसके उदाहरण क्या होते हैं?
जैसे पंचानन, पांच आनन है जिसके।
द्वंद्व समास की परिभाषा बताओ।
जिस समस्त पद में दोनों पद हो वहाँ द्वंद्व समास होता है।
इसके उदाहरण क्या होते हैं?
जैसे अपना पराया, अपना और पराया।
अव्ययीभाव समास की परिभाषा बताओ।
जिस समास में पहला पद अव्यय हो उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं।
इसके उदाहरण क्या होते हैं?
जैसे आजीवन, जीवन भर।
मुझे समास अच्छे से समझ आ गए।